दोस्तों Arallywood पर आप सभी का स्वागत है। दोस्तों वीडियो बहुत ही वीडियो को मिस मत कीजिए, वीडियो को शॉर्ट में फिनिश करेंगे, इंपॉर्टेंट पॉइंट पर बात करेंगे। बात करेंगे दोस्तों, यदि आपका Loan चल रहा है, Loan Moratorium लेना चाह रहे हैं या नहीं अप्लाई किया है तो अप्लाई कर लीजिए, वीडियो के डिस्क्रिप्शन वेबसाइट है। लेकिन आज की डेट में दोस्तों, आज है ग्यारह सितंबर दो हज़ार इक्कीस और आज आपको मालूम होगा कई सारे स्टेट में National Lok Adalat Supreme Court के अंडर जो लगाया जाता है, Supreme Court के निगरानी में देखरेख में जो काम करती है National Lok अदालत, ठीक है। तो इस वीडियो में यही बात करेंगे दोस्तों। आज ग्यारह सितंबर है, यदि आपका किसी भी तरह का Loan से रिलेटेड मामला चल रहा है और आपके पास लोक अदालत वगैरह का अपडेट आया हुआ, नोटिस वगैरह आई हुई है चेक बाउंस से रिलेटेड या जो कोई भी फाइनेंशियल मैटर से रिलेटेड, तो आप वहां पर जाके आप उस मामले को ख़त्म कर सकते हैं। इस वीडियो में शॉर्ट में बात करेंगे। वीडियो को देख देखने के बाद आपको मालूम चल जाएगा जो हमारे देश में यदि एक स्टेट में दो ढाई लाख तीन लाख केसेस इस तरह का मामला पेंडिंग है, तो सारे स्टेट्स को यदि कैलकुलेट करेंगे सारे स्टेट्स में कितने मामला हो पेंडिंग चल रहा होगा, ठीक है, उन सारे मामले का निपटारा आज के डेट में हो, हो रहा है। तो इस वीडियो को ध्यान से देखिएगा। Loan से रिलेटेड मैटर यदि है तो वीडियो को देखिए, अदरवाइज वीडियो को स्किप कर दीजिए। चलिए बात करेंगे, यदि आप Arallywood पर फर्स्ट टाइम वीडियो देख रहे हो चैनल को यहाँ से सब्सक्राइब करें। टाइम तो नहीं था यार, फिर भी हम लोगों ने सोचा चलो आप लोगों के लिए बना देते, क्योंकि ग्यारह सितंबर है और आप लोग इंतजार करो। चलिए सबसे पहले बात करेंगे, आप लोग बताना जरा सोच के, इस दुनिया में ऐसा कौन कौन सी चीज़ है जो हंड्रेड परसेंट बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट मिलता है। ध्यान से सुनिएगा, आप लोगों को तो पता ही होगा, लेकिन फिर भी आप लोग आप लोग अपने दिल की बात तो बताओगे नहीं, लेकिन फिर भी बताना, दिल में सोच के बताना, जो ऐसा कौन कौन सा चीज़ है, चाहे गवर्नमेंट हो या प्राइवेट हो या किसी भी लेवल पे, वो हंड्रेड परसेंट बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट मिलता है। बताइएगा ज़रा, सोच सोचिएगा ज़रा, ठीक है। हमें तो लगता है इस दुनिया में बहुत कुछ फ्री है, क्या आपको लगता है सारी चीज़ें फ्री है? सारी चीज़ें मतलब हर जो भी चीज़ मिलता है आपको फ्री में, क्या वो हकीकत में फ्री में होता है या बदले में कुछ होता है, ठीक है। तो आप लोग सोच के बताइए। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों। सबसे पहले बात करें यहाँ पर, देखिए आपको इधर उधर ना लेके चल के चलते सीधा चलते हैं लेकर आपको गूगल पर। देखिए गूगल पर आप लोग भी गूगल करके देख लेना जिस स्टेट में आप रहते हो। देखिए सबसे पहले बात करें यहाँ पर, देखिए देखो एनडीटीवी का भी अपडेट है, अदालत में लंबित मामलों के लिए बोझ को कम करने के लिए तीसरी थर्ड राष्ट्रीय लोक अदालत जो कि Supreme Court के निगरानी में, इसको ऐसे समझिएगा, एक हो गया Supreme Court हो गया और Supreme Court के अंडर आता है N A L S A, National Legal Service Authority, और ये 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 जो है N A N A L S A, इस यही जो है सभी स्टेट्स में इसी का इसी के डायरेक्शन के अकॉर्डिंग जो है सभी स्टेट्स में लोक अदालत लगाया जाता है, ठीक है। बहुत सारे मामले हैं, बहुत सारे मामले हैं यार जो इसके अंडर आता है, इसके तहत सुनवाई होता है, और ये है समझौता केंद्र है एक तरह से, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए फाइनेंशियल मैटर है, Loan से रिलेटेड मामला है, बिजली से रिलेटेड मामला है, किसी तरह का ज़मीन जायदाद से भी मामला, वो भी मामला इधर आया आप सुलझा सकते हो। देखिए सभी स्टेट्स में, देखिए राजस्थान में है, यूपी में भी आप देख देख लो यहाँ पर देखिए मालवा और निमार के पंद्रह जिलों में लोक अदालत देखिए चौवालीस स्थान पर लगेगी लोक अदालत, बिजली से बयालीस हज़ार उपभोक्ता, समझिए बात को। उसके बाद है Loan से रिलेटेड जो मैटर है दोस्तों, चेक बाउंस वगैरह का मामला है यदि आपका इधर आया हुआ है तो वो इन सभी मामले का भी सुनवाई यहाँ पर होगा और मामला आज ख़त्म हो जाएगा आप लोगों का, ठीक है। ये सारी चीज़ें हैं। देखिए धनबाद बार एसोसिएशन, यहाँ तो ऑन the spot जो है उनतीस लोगों को नौकरी भी मिल गई, देख लीजिएगा इधर पढ़ लीजिएगा, ये दिखा रहे हैं आपको लाइव सीधा का सीधा हम, ठीक है। अब ये वाली बात होगी। अब हम कुछ न्यूज़ लेंगे इधर से, आपको दिखाएंगे ज़रा। टाइम्स ऑफ इंडिया का एक अपडेट था, ज़रा कोशिश करते हैं आपके लिए ढूंढने का, वो मिल जाता है तो अभी हम देखिए National Lok Adalat to be held today, देखिए यहाँ पर क्या लिखा है, मतलब आज है ग्यारह सितंबर है दोस्तों। देखें यार वीडियो भी टाइम भी का भी थोड़ा स्कारसिटी है यार। देखिए National Lok Adalat to be held today और 11 सितंबर है और आज की डेट का ये टाइम्स ऑफ इंडिया का अपडेट है, ठीक है। अब यहाँ पर इस इस मैटर को समझिएगा, बात को देखिएगा, यहाँ पर इस इस आर्टिकल में जो है टाइम्स ऑफ इंडिया का अपडेट है, इसमें देखिएगा सिर्फ एक राजस्थान का जो मैटर है दोस्तों, राजस्थान में देखिएगा चेक डिसऑनर, देखिए cases of dishonour of cheques of less than two lakhs, दो लाख से यदि कम का चेक है तो इस ये सभी मैटर का भी यहाँ पर सुनवाई होगा और ये मामला जो है रफा दफा हो जाएगा। समझौता केंद्र है यार यहाँ तो आप यहाँ देखिए। यहाँ पर दूसरी बात क्या है, अब एक चीज़ समझिए, लगभग राजस्थान की यदि बात किया जाए तो यहाँ पर दो लाख संतानवे हज़ार एक सौ तिरासी केस हैं, समझिए बात को, और इसके लिए चौवालीस बेंच, सात सौ चौवालीस बेंच का गठन किया गया है इस इतने सारे मामले को सुनवाई करने के लिए। अब हमारे देश में जितने भी स्टेट्स हैं तो अब सोच सकते हैं जो एक स्टेट में मान लीजिए तीन लाख है तो लगभग आप निकाल लो कि इसी के अनुसार से कैलकुलेट कर लीजिएगा कितना सा कितने सारे मामले होंगे जो लोक अदालत में लोक अदालत में आया होगा, ठीक है। तो अब इनसे समझ सकते हैं जो कितनी बड़ी समस्या है केस का और कितनी बड़ी समस्या है जो रिसोर्सेज का, और इतने सारे मैटर कोर्ट में पेंडिंग है और इसीलिए लंबी लंबी तारीखें लगती हैं, ठीक है। तो हम सभी लोगों को यार कुछ ना कुछ ऐसा सब यार क्या बताएं, आप लोग तो खुद समझदार ही हैं सब, इन सभी का कारण कहाँ है नहीं है क्या बताया जा सकता है, कुछ नहीं, सभी लोग को पता है, लेकिन यार क्या किया जा सकता है। आप लोगों को वीडियो बनाते बनाते यार इतनी मामला समस्या इतनी गंभीर है, पता नहीं वीडियो बनाते बनाते हम लोग कहाँ से कहाँ भटक जाते हैं। भटकने का तो बात ही नहीं है, लेकिन समस ये सारी समस्या कैसे है। अभी देखो आज के डेट में बहुत सारे स्टेट्स में बारिश हो गई है, ठीक है। अब बहुत सारे स्टेट्स में बारिश तो हुई है, लेकिन बारिश के कारण समस्या कितनी पैदा हुई है, कई सारी जगह पे वाटर लॉगिंग हो गया है, लोग घर से बाहर नहीं निकल पा रहे हैं, पानी जमा हुआ उसके गली में मोहल्ले में, ठीक है। तो अब अब देखो कितनी सारी समस्या है, लोग ऑफिस नहीं जा पाएंगे, कहीं काम धंधे पर भी नहीं जा पाएंगे, तो कैसे होगा। तो समस्या इतनी सारी है जो कुछ बताने का वर्णन नहीं है। तो उम्मीद करते हैं जो पूरी ज़िंदगी समस्या से ही लोगों की जूझती रहती है, परेशान होते रहते हैं। लेकिन यदि आपके पास लोक अदालत का से अपडेट आया हुआ नोटिस वगैरह है या आपको प्रेजेंट होने के लिए बोला गया है और आपको डरना वरना नहीं है, उधर जाके माम मिल बैठ के मामले को रफा दफा कर लीजिएगा, ठीक है। और ये सारी देखो, हमेशा जो कोर्ट का काम, पुलिस का काम, जो मामला, हर मामले का समाधान कोर्ट में नहीं होता, हर मामले का समाधान दोस्तों पुलिस या पुलिस स्टेशन या कहीं भी नहीं होता। ऐसे ऐसे भी मामले हैं जो कोर्ट के बाहर या पुलिस स्टेशन के बाहर सुलझाया जा सकता है, ठीक है। तो हर हमेशा कोशिश कीजिए अपने टाइम को और हमेशा सोचिए जो अब कहाँ से आपको टेंशन ख़त्म हो सकती है, कैसे आपकी सरदर्दी कम हो सकती है। मैं सीधा का सीधा आपको लाइव ही दिखा रहा हूँ, देख लो गूगल पर करके देख लीजिएगा, इधर ज़्यादा मैं बात नहीं बता रहा। हमेशा जब आप सोचोगे किसी चीज़ को सेव करने का, अपने टाइम को सेव करने का, माइंड में जो फिजूल की चलती रहती है हम लोगों के माइंड में, ये कर देंगे वो कर देंगे, उसने मुझे गाली दे दिया, रिकवरी वाले ने मुझे ये कर दिया, फलाना ठिकाना, जो कुछ भी कर दिया, लेकिन असली कारण कहाँ है, असली समस्या कहाँ है, आ, क्या आप उसके बारे में सोचते हैं? कभी नहीं सोचते। हम लोग हम लोग चाह के भी नहीं सोचते, वीडियो देखते रह जाते ज़िंदगी भर दुनिया भर की। जिस दिन आप वो चीज़ सोच लोगे ना, जो हाँ असली समस्या कहाँ है, जड़ कहाँ है समस्या का, फिर आपको लगेगा नहीं यार ये तो ये सब तो फालतू की चीज़ें हैं, ठीक है, फालतू की चीज़ें, और आपको फालतू की चीज़ों में पड़ने नहीं है। आप सोचो जो आपकी समस्या पैसे की वजह से है, है ना, पैसे की वजह से। यदि आपके पास इतना पैसा होता जितना रिकवरी वाला का, जो रिकवरी वाले को तो छोड़ दो, बैंक का जितना पैसा है उतना पैसा दे दिया जाए। ऐसा हमारे देश में सभी को पता है, गरीबी इतनी ज़्यादा है, पॉवर्टी इतनी ज़्यादा है, बेरोज़गारी इतनी ज़्यादा भी तो बहुत ज़्यादा बढ़ गई, कोरोना ने तो सबको, हाँ, सबकी हालत पतली कर दी, ठीक है। तो इतनी ज़्यादा है, बावजूद इसके लोगों को सर्वाइव तो करनी है, हम सभी लोगों को ज़िंदा तो रहने हैं, ठीक है। अब कितनी सारे लोगों की जानें चली गई कोरोना की वजह से, लेकिन इसके बावजूद भी तो हमें कुछ ना कुछ रिसोर्सेज तो डेवलप करना पड़ेगा, कुछ ना कुछ रास्ता तो निकालना पड़ेगा। क्या हम सभी लोग उस रास्ते को निकालने के लिए सोचते हैं? कभी नहीं सोचते, दिल से नहीं सोचते। सोचते तो बहुत कुछ है, लेकिन उस पर अटेम्प्ट नहीं लेते यार। अटेम्प्ट कहाँ लेते हैं बताना ज़रा सोच के। क्या आप लोगों ने तो पढ़ाई करी ही होगी, जो लोग वीडियो देख रहे हैं सब पढ़े लिखे हैं। कहने का मतलब क्या है दोस्तों, आप सभी लोगों ने अटेम्प्ट, एक होता है स्टेप मार्किंग, सपोज करो चार स्टेप में कोई प्रॉब्लम सॉल्व होगी, आपने उसमें हाथ ही नहीं लगाया प्रॉब्लम में, तो आपको कहाँ जहाँ आपको एक मार्क्स, एक क्वेश्चन था आपका दस नंबर का था, टेन मार्क्स का था, आउट ऑफ टेन आपने उसको कुछ भी अटेम्प्ट भी नहीं किया, ठीक है। तो अटेम्प्ट भी अटेम्प्ट ही नहीं किया तो कहाँ से वो सॉल्व करेगा, आपके कहाँ से सॉल्व होगा? बैंक वाले ने आपको बुलाया, आइए जी आपको हम नोटिस दे रहे हैं। नोटिस देने का मतलब क्या, तो वो आपसे बातचीत करना चाहता है, आधिकारिक रूप से लिखित में आपको दिया है, आप उनसे जाके बैठ मिल बैठ के बात कीजिए, समस्या का समाधान तो ही निकलेगा। बैंक वाले बुला रहा है, यानी आप घर फैमिली में सोचो, आपने कि, अपने फैमिली में किसी को बुलाया, आपने सपोज करो बच्चे को बुलाया, अब वो वो जो आपका बच्चा है या कोई भी है, वो इधर आ ही नहीं रहा, वो कहीं दूसरे जगह जा रहा है, वो भाग रहा है, ठीक है। तो क्या बात हो पाएगी उसमें? नहीं हो, कम्युनिकेशन होगा? नहीं होगा यार। कैसे कम्युनिकेशन? आप अकेले अकेले का कैसे कम्युनि-, आप अकेले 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 बरबर करोगे, ठीक है, नहीं करेंगे ना। तो कहने का मतलब ये है दोस्तों, जो समस्या का समाधान मिल बैठ के होगा, बैंक आपको नोटिस दिया है तो कहने का मतलब यही है वो बैंक का राइट है, आपको नोटिस देगा, ठीक है। और आप यदि हकीकत में समाधान चाहते हैं, कोई आप आदमी आपसे बात करना चाह रहा है और आप उनसे बात ही नहीं करना चाहते, इसका क्या मतलब हुआ? इसका मतलब ये हुआ जो आप उसमें इंटरेस्टेड ही नहीं हो उस समस्या का समाधान करने के लिए, ठीक है। तो फिर बैंक जो है कई सारे स्टेप लेती है, तो यानी इंटेंशन आपकी देखिए, बहुत सारे मामले हैं, इतनी सारी बात, बात बताएंगे तो फिर तो वीडियो देख रहे हो किधर से किधर जा रही है, ठीक है। मामला था यार लोक अदालत पे, लोक अदालत आज के डेट में कई सारे स्टेट्स में है, मैंने बताया हुआ है, यहाँ पहले भी बताया था, वीडियो, वीडियो हम लोगों की वेबसाइट पर भी दिया हुआ है। और इस मामले को जाके आप लोग यदि जिसका भी लोक अदालत से अपडेट आया, नोटिस वगैरह है या आपको बुलाया गया है, वहाँ जाके मिल बैठ के समस्या को ख़त्म कर लीजिएगा। जितना में जितना भी आपका कैपेसिटी है Loan वगैरह का पे करने का या चेक डिसऑनर का, मिल बैठ के वहाँ पे यार समस्या का समाधान ढूंढने का बात कीजिएगा वहाँ पर। ऐसा नहीं जो वो कह रहा है कुछ और, आप कह रहे हो कुछ और, आप बोल रहे हो हम तो देंगे ही नहीं, ठीक है, ऐसे नहीं होगा, ठीक है ना। तो आपको दोनों तरफ सांप भी मर जाए लाठी भी बच जाए, कहावत है एक हम हम अपने प्यारे देश में, हमारे देश भारत में, ठीक है। तो आपको उसको भी थो, उसको भी थोड़ी राहत मिल जाए, बेचारा उसने भी आपको पैसा दिया और आपको भी थोड़ी राहत मिल जाए, ठीक है। तो मिल बैठ के से इसी को क्या बोलते हैं यार, समझौता बोलते हैं, सेटलमेंट बोलते हैं, ठीक है। जो बोलना है दुनिया भर की चीज़ें कुछ भी बोल लो, ठीक है। इसी के साथ वीडियो फिनिश। उम्मीद करते हैं जो आज आप लोग समझ गए होंगे इस दुनिया में कौन कौन सी चीज़ें हैं फ्री में और कौन सी चीज़ें फ्री में नहीं मिलती है। क्या इस दुनिया में सारी चीज़ फ्री है? क्या इस दुनिया में कुछ भी फ्री नहीं है? ठीक है। तो अब ये सब आप लोग सोच के देखिएगा, ठीक है ना। तो इसी के साथ इस वीडियो को करते हैं फिनिश दोस्तों। यानी जाते जाते हम एक चीज़ और बता दें, यानी आप कहीं भी गिव एंड टेक वाले इस दुनिया में ईच एंड एवरीथिंग जो है दोस्तों, आप कहीं भी एक्सचेंज करते हो, आप किसी को पैसे देते हो बदले में वो भी आपको कुछ ना कुछ देता है, समझते हो बात को। और तो इन सभी चीज़ इसी के साथ वीडियो करते हैं फिनिश दोस्तों। वीडियो देखने बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया, thank you. लोक अदालत उम्मीद करते हैं आपसे लोग जाइए, मामले को ख़त्म कीजिए, टेंशन फ्री। जब आपका मामला खत्म हो जाएगा, टेंशन फ्री हो गए तो ही जाके आप कोई न्यू वर्क कर पाओगे, अदरवाइज माइंड जो है आपका उधर ही रहेगा। इसीलिए यदि लाइफ में आगे बढ़ना चाहते हैं तो इन सभी चीज़ों से को ख़त्म करके लाइफ में आगे बढ़िए, पॉजिटिव रहिए, लाइफ में हमेशा पॉजिटिव सोचो, पॉजिटिव लोगों के बीच में रहो, नेगेटिव लोगों से दूर रहो। हमेशा जो है दोस्तों आप अपने टाइम का वैल्यू दो और जो व्यक्ति आपके टाइम का वैल्यू दे, जिसको भी आप टाइम दे रहे हो, अपना प्रीशियस टाइम, अपना वैल्यूएबल टाइम, और हमेशा उसको फॉलो कीजिए, ठीक है। यदि हम दे रहे हैं आपको, आ, आपको अच्छी चीज़ें बताते हैं, ठीक है, तो आप हमारे पास रहिए। यदि आपको लगता है हम नहीं बताते हैं, और ऐसा तो हो ही नहीं सकता जो हम आपको निगेटिव चीज़ बताते हों, हमेशा पॉजिटिव चीज़ बताते हैं और आपके फ़ायदे की बात करते हैं, तो हमारे पास रहिए। आप वीडियो देखिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, और यदि आपको किसी तरह की और भी समस्या है तो आप अधिक जानकारी के लिए हम लोग वीडियो के डिस्क्रिप्शन में व्हाट्सअप नंबर दिया है, अपॉइंटमेंट बुक कीजिए। और 1550 से स्टार्ट है, ध्यान रखिएगा। हम लोग जैसी, जैसा आप पेमेंट करोगे, जैसा आप सर्विस लोगे, वैसा आपको सॉल्यूशन भी मिलेगा और आपको समाधान भी मिलेगा। जड़ से समाधान हमारे पास, जड़ से समाधान कंप्लीटली आपको 100% सॉल्यूशन गारंटी के साथ सॉल्यूशन मिल जाएगा, आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। हाँ, जिस किसी भी मैटर में है तो आप कॉन्टैक्ट कीजिए। इसी के साथ वीडियो करते हैं फिनिश। वीडियो देखने के लिए आपसे दिल से बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया, thank you.